हम एक समीकरण लेते हैं और देखते हैं कि एक त्रिकोणमितीय समीकरण को कैसे हल किया जा सकता है। इसके लिए हम एक समीकरण ले रहे हैं cos 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर एक बटे दो। इस समीकरण को हल करने से मतलब हमारा होगा कि हम अज्ञात राशि, जो थीटा यहाँ पर अज्ञात चर राशि है, उसका मान ज्ञात करें। देखते हैं इसे कैसे हल किया जा सकता है। हमने लिखा है cos 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर एक बटे दो। फिर से पूरक कोण के त्रिकोणमिति अनुपात से हम जानते हैं कि cos 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा। तो इसे इसके द्वारा रिप्लेस किया जा सकता है। हम इसके स्थान पर लिख सकते हैं साइन थीटा बराबर एक बटे दो। अब हम त्रिकोणमिति सारणी में देख सकते हैं कि साइन के कौन से कोण के लिए एक बटे दो उसका मान हमें प्राप्त होता है। तो आप देखेंगे कि जब आप साइन थर्टी डिग्री के मान की बात करते हैं तो वो मान आता है एक बटे दो। तो हम लिख सकते हैं, यहाँ पे हम जानते हैं कि साइन थर्टी डिग्री जो होती है वो एक बटे दो के बराबर होती है। तो यहाँ पर इसके स्थान पर हम लिख देते हैं साइन थर्टी डिग्री। अब इससे ये पता चल रहा है कि थीटा का जो मान है वो कितना है, तीस अंश है। तो हमें ये मिल गया थीटा का मान तीस अंश के बराबर, यानी ये समीकरण जो हल हो गया, क्योंकि हमें अज्ञात चर राशि जो थी वो प्राप्त हो गई।